Hello engineers, welcome you all my YouTube channel Automech engineer. इस वीडियो में बात करेंगे एक इम्पोर्टेंट नोटिफिकेशन की जो निकाली गई है SJVN लिमिटेड की तरफ से, ठीक है। और ये जो नोटिफिकेशन रहने वाली है ये रहने वाली है अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग की, ठीक है। तो इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं कुछ एक इन्फॉर्मेशन आप सभी को बताना चाहता हूँ कि कौन-कौन से जो स्टूडेंट्स हैं इन सीट्स को इन सीट्स पर अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, अगर किसी स्टूडेंट ने जैसे अपनी जो ट्रेनिंग कंप्लीट कर दी है और तीन साल से कम समय, अभी तीन साल से कम अभी उनकी जो डिप्लोमा या फिर डिग्री या फिर आईटीआई को करके हुआ है तो वो अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। अगर तीन साल से ज़्यादा टाइम हो चुका है आपकी बीटेक या फिर डिप्लोमा या फिर आईटीआई करके तो आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं, ये पहली कंडीशन है, ठीक है। दूसरी कंडीशन है, दूसरी कंडीशन ये है कि आप हिमाचली होने चाहिए, ठीक है। बोले तो हिमाचली बोनाफाइड आप होने चाहिए, तभी आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। ये स्पेशली फॉर हिमाचली कैंडिडेट के लिए है, ठीक है। तीसरा जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है, ठीक है, ये भी आपने ध्यान रखना है, जो प्रोजेक्ट अफेक्टेड एरिया या फिर प्रोजेक्ट अफेक्टेड फैमिली से है, ठीक है, उनको यहाँ पर एक्स्ट्रा बेनिफिट मिलने वाला है, ठीक है। तो 25% ठीक है, उनके लिए ये जो सीटें हैं उनका 25% रिजर्व रखा गया है, ठीक है। तो ये भी इम्पोर्टेंट है। तो चलिए अब हम बात करते हैं नंबर ऑफ़ सीट्स की, ठीक है। सबसे पहले हम बात करते हैं ग्रेजुएट अप्रेंटिस की, ठीक है। ग्रेजुएट जो अप्रेंटिस से है, ठीक है, इसमें जो टोटल सीटें हैं वो है 175, ठीक। तो चलिए अब हम discipline wise number of seats को देखते हैं। सबसे पहले मैकेनिकल, इसमें है 40 सीट्स, फिर है इलेक्ट्रॉनिक एंड कम्युनिकेशन, इसमें है तीन सीट, फिर है electrical 45 seats, civil 55 seats और आर्किटेक्चर, ठीक है, two seats, instrumentation two seats, environment pollution and control one seats, applied geology two seats, information technology five seats, human resource ten seats, finance and accounts ten seats, ठीक है। तो टोटल सीट्स हो चुकी है 175, ठीक है। तो ये जो मैंने पोस्टें बताई, ये बताई मैंने ग्रेजुएट अप्रेंटिस की, ठीक है। अब हम बात करते हैं डिप्लोमा अप्रेंटिस की, ठीक है। इसमें जो टोटल सीट्स है वो है हंड्रेड, जिसमें मैकेनिकल की ट्वेंटी फोर है, इलेक्ट्रिकल की फोर्टी है, सिविल की थर्टी है, आर्किटेक्चर की एक है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की फाइव है, ठीक है। तो टोटल होगी हंड्रेड। नेक्स्ट हम बात करते हैं टेक्नीशियन बोले तो आईटीआई आईटीआई अप्रेंटिस की जो सीटें हैं टोटल वो है वन ट्वेंटी फाइव ठीक है? और इलेक्ट्रिशियन की इसमें हंड्रेड सीट्स है। Office secretaryship stenography office assistant office management तो इसमें फाइव सीट्स है और फैब्रिकेटर फिटर वेल्डर इसमें टेन सीट्स है। मैकेनिक इलेक्ट्रॉनिक्स जनरल मैकेनिकल तो इसमें फाइव सीट्स है। Information communication technology IT computer assembly and maintenance ठीक है, इसमें फाइव सीट्स है तो टोटल सीट्स हो गई वन ट्वेंटी फाइव ठीक है। तो ये था सीटों का डिस्ट्रीब्यूशन। अब अब यहाँ पर बताते हैं एज लिमिट की, ठीक है। तो आपकी जो एज है वो 18 से 30 साल के बीच में होनी चाहिए, ठीक है। इसमें आपको रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा एस सी एस टी वालों के लिए पाँच साल का एज रिलैक्सेशन दिया जाएगा और तीन साल का ओबीसी के लिए दिया जाएगा और दस साल का जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स हैं, ठीक है, तो इनको दिया जाएगा, ठीक है। तो स्टाइपेंड की बात करते हैं, स्टाइपेंड दिया जाएगा जो ग्रेजुएट अप्रेंटिस है, ठीक है, इनको दिया जाएगा टेन थाउजेंड पर मंथ, ठीक है, और डिप्लोमा वालों के लिए दिया जाएगा एट थाउजेंड और आईटीआई वालों के लिए दिया जाएगा सेवन थाउजेंड पर मंथ, ठीक है। और ट्रेनिंग ड्यूरेशन मैंने आपको बता दिया है, एक साल की रहने वाली है, ठीक है। और reservation S C S T O B C और पी डब्ल्यू डी के लिए, ठीक है, ये रहने वाली है। और ये बात मैंने आपको बता दी, जो प्रोजेक्ट अफेक्टेड फैमिली या फिर प्रोजेक्ट अफेक्टेड एरिया से बिलोंग करते हैं उनको ट्वेंटी फाइव परसेंट, ठीक है, टोटल सीट्स का दिया जाएगा, ठीक है। तो काफ़ी बेनिफिट रहने वाला है। और आगे हम बात करते हैं, यहाँ पर देखो एक इम्पोर्टेंट लाइन बताई बताई है जो मैंने अभी आपको स्टार्टिंग में बता दी थी, only candidates who are domicile of Himachal Pradesh are eligible to apply, ठीक है। तो हिमाचल के जो, ठीक है, जो कैंडिडेट हैं, जो स्टूडेंट्स हैं, वो ही अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो ये भी आपने ध्यान रखना है। और जिन भी कैंडिडेट्स ने, ठीक है, ऑलरेडी एस जे वी एन से ट्रेनिंग कंप्लीट कर ली है, ठीक है, ऑलरेडी, तो वो अब अप्लाई दोबारा नहीं कर सकता है, ठीक है, ये भी आपने ध्यान रखना है। और आगे हम बात करते हैं जो सिलेक्शन आपका जो क्राइटेरिया रहने वाला है, सिलेक्शन क्राइटेरिया वो रहने वाला है। अगर हम बात करें ग्रेजुएट अप्रेंटिस के लिए, ठीक है, तो उसमें आपका जो ट्वेंटी परसेंट जो मार्क्स है, ठीक है, ट्वेंटी परसेंट मार्क्स को हम नहीं कहेंगे, यहाँ पर हम कहेंगे वेटेज, ठीक है। ट्वेंटी परसेंट जो वेटेज रहेगा वो रहेगा टेंथ का, ठीक है, और ट्वेंटी परसेंट जो वेटेज रहेगा वो रहेगा ट्वेल्थ का, ठीक है, बारहवीं क्लास का, और सिक्सटी परसेंट जो वेटेज रहेगा वो रहेगा आपकी डिग्री हो, ठीक है, चाहे डिग्री है चाहे एम बी ए, ठीक है, उसका रहेगा। तो टोटल मार्क्स हो गए हंड्रेड, ठीक है। डिप्लोमा टेक्नीशियन की बात करें तो थर्टी परसेंट जो वेटेज रहेगी वो रहेगी टेंथ की और सेवेंटी परसेंट रहेगी डिप्लोमा, जो आप लोगों ने डिप्लोमा किया है, ठीक है, डिप्लोमा वालों के लिए। और आईटीआई टेक्नीशियन की बात करें तो थर्टी परसेंट टेंथ के मार्क्स रहेंगे, ठीक है, वेटेज के लिए, और सेवेंटी परसेंट I में, ठीक है, जितने मार्क्स गेन किए हैं उसका सेवेंटी परसेंट, ठीक है, आपका इसमें ऐड होगा। तो ये भी आपने अपने माइंड में रखना है, ठीक है। आगे हम बात करते हैं अप्लाई कैसे करना है, ठीक है। तो आपने इस वेबसाइट पर जाना है, यहाँ पर W W W dot S G N dot N I C dot in, ठीक है। तो इस पर आपने जाना है, तो आपका यहाँ पर आपने यूज़र आईडी और एक जो पासवर्ड है वो आपने क्रिएट करना है, ठीक है। तो बाकी हम बात करते हैं जनरल वालों के लिए, जनरल ओबीसी वालों के लिए जो फ़ीस है वो है हंड्रेड रुपीज़। बाकी एस सी एस टी वालों के लिए जो फ़ीस है वो माफ़ है, ठीक है। उनके लिए कोई भी माफ़, कोई भी फ़ीस नहीं लगेगी उनकी, ठीक है। अब हम बात करते हैं इम्पोर्टेंट डेट्स की, ठीक है। जो online registration for submitting application, ठीक है, पोर्टल जो है वो एक फरवरी दो हज़ार बाईस को ओपन होगा, ठीक है। एक फरवरी 2022 को जो पोर्टल है, ठीक है, आप एक फरवरी दो हज़ार बाईस से आप अपना जो फॉर्म है वो फिलअप कर सकते हैं, ठीक है। क्लोजिंग डेट रहने वाली है अट्ठाईस फरवरी 2022, जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बता दी थी, ठीक है। तो ये थी एक इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन, ठीक है, जो मैंने अभी आपको इस वीडियो में बताई। तो जो भी कैंडिडेट्स एलिजिबल है तो वो फिल कर सकते हैं इन पोस्टों को, और आगे जाके आपको बेनिफिट ज़रूर मिलेगा। एक सर्टिफिकेट भी आपको दिया जाएगा, स्टाइपेंड आपको मैंने बता दिया है, ठीक है, अलग-अलग, तो वो भी आपको मिलेगा और सर्टिफिकेट भी आपको मिलेगा। और आगे जाके अगर इन फ्यूचर आपको पोस्टें निकलती है एस जी में तो काफ़ी हेल्पफुल आप रहेंगे, ठीक है। तो आपकी जो सिलेक्शन के जो ज़्यादा चांसेस है वो आपके जो सिलेक्शन के हैं वो ज़्यादा चांसेस रहेंगे, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.